नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जू चिचड़ी या जो परजीवी होते हैं इनके बारे में कुछ जानकारियाँ देने वाला हूँ। जू चिचड़ी ये जीव हमारे पशु में अक्सर उत्पन्न हो जाते हैं। गंदे और मैले पानी से नहाने से जू चिचडी फैलते हैं या उत्पन्न हो जाते हैं। बछड़े या बछड़ियों को नहीं नहाने से भी जू और चिचड़ियाँ हो जाती हैं। यह एक से दूसरे पशु में फैलने वाला रोग है। हमारे गाय भैंस को जू और चिचड़ी टिक्स को हटा, जू चिचड़ी आ, को हटाने के लिए ये क्या करना चाहिए? ये क्या है, ज़्यादा सॉफ्ट जगह पे रहता है, जैसे सॉफ्ट पार्ट भेजाइना हो गया, अडर हो गया, उनमें ज़्यादा लगती है या रहती है चिपकी हुई, जिससे पशु तनाव में रहता है। तनाव में रहने से दूध में कमी आ जाती है और EXTERNAL PERASITES का समय पर इलाज न होना, इलाज होना अति आवश्यक है। EXTERNAL PERASITE हमारे पशु को लगते हैं, ये कई प्रकार की बीमारियाँ भी फैला देते हैं, जैसे बवेसिस इस्लाम की बीमारी होती है या खून की कमी एनीमिया कहते हैं, ये बीमारी उत्पन्न करते हैं। इसका इलाज नीम के पत्ते का पानी में उबाल करके ठंडा करके पशु को स्नान कराना चाहिए या फिनाइल से, फिनाइल के एक, एक, एक पानी लेकर के एक ड्रम और उसमें 100 एम एल फिनाइल डालना चाहिए और उससे जानवरों को नहाना चाहिए, जिससे कि ये जो है जू और चिचड़ी मर जाती हैं या कम हो जाती हैं। दूसरा उपाय है सरसों का तेल 250 ग्राम और 25 ग्राम गंधक, 25 ग्राम गर्जन का तेल जो पंसारी की दुकान में मिल जाता है, 12 ग्राम कपूर, 12 ग्राम तारपीन का तेल, ये सब मिला के और जानवर को लगाएं और 2 घंटा बाद नहाने से जो है जू और चिचड़ी ख़त्म हो जाती है। ये सारे प्राकृतिक दवाएं हैं, नेचुरली ढंग से आप इलाज कर रहे हैं, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है।
एक भाग नील का ले लें, तीसरा नंबर पे दस ग्राम और बीस ग्राम गंधक ले लें। और वैसलीन या कड़वा तेल का दवाई लेकर के मिक्स करके पशु को लगाएँ और दो घंटे या चार घंटे बाद नहलाएँ तो जू और चिचडी मर जाती हैं। चौथा जो है नून, नमक ले लें चार भाग, मिट्टी का तेल एक भाग, कड़वा तेल चार भाग मिला करके आप पशु को या लगाने के बाद छः घंटे बाद नहाने से जू और चिचडी भी मर जाती है। और ध्यान रहे कि जिस जगह पे गाय या पशु को आप बांधते हैं उस जगह पे भी फिनाइल का मतलब पानी बाकेट में घोकर घोल करके सौ एम एल एक बाकेट पानी में सौ एम एल फिनाइल का डाल करके छिड़काव करने से भी जू और चिचडी मर जाती है। और सरसों का तेल, अलसी अलसी का तेल और हल्दी 20 से 30 ग्राम, आरती कपूर करने वाला दो टिकिया, तिलों का पेस्ट, तीनों का पेस्ट बना लें और पशु को लगाएँ। जहाँ पर जू है वहाँ पर भी लगाएँ और जहाँ पर नहीं है वहाँ पर भी लगा दें। साफ सफाई के लिए लाल दवाई, फिनाइल का पानी पूरे बाड़ों में छिड़काव कर दें। बाल्टी में सौ एम एल फिनाइल लेकर और एक बाल्टी पानी लेकर के मिक्स करके और स्प्रे करें पूरे साइड में, जिससे जू और चिचडी के साथ साथ कोई भी वायरस उत्पन्न जल्दी से नहीं हो जाएगा और इस बीमारी का आपको परमानेंट समाधान मिल जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखें कि जू और चिचडी जो फैलती है वो गंदगी से फैलती है। जिस जगह पे पशु बैठता है उस जगह एकदम साफ सुथरा और ड्राई सूखा होना चाहिए और वहाँ पे कोई भी जो है कीड़े मकोड़े या उसका साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। Thank you, धन्यवाद।